हेलो एंड वेल्कम गाइस मैं हूँ आपका अपना होम ट्विटर निखिल सर चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज का क्लास क्यालकुलेशन आफ इंट्रेस्ट और ड्रॉइंग के साथ कल हमने कुछ फॉर्मुले बढ़े थे इंट्रेस्ट और ड्रॉइंग करने के सिंपल मैं को कल पढ़ा चुका हूँ आज हम एक कोशन करते हैं दोनों ही मैथट फॉलो करने वाले प्रोड़क्ट मैथड भी और सिंपल मैथड तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा कोशन इंट्रेंबर ट्वंटीफोर है टीएस ग्रेवाल से जिनकी पास बुक है वीडियो को पढ़ लेंगे उसके बाद आगे समझेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं कोशन दूरिंग ये इंटर्टीफ मार्ट ट्वंटी और पार्टनर विड्ड्रॉ एस फॉलो यहनि एक पार्टनर ने बिजने से कुछ अमाउंट विड्ड्रॉ किये ध्यान रगना रगस्त को कितना है ऐसे यहां पे आप अमाउंब देख रहे हो अमाउंट क्या है कौन सा मेथड़ ज्यादा यूसफुल है विए उसके बाद् है कौन सा मेथड़ ज्यादा यूसफुल होगा जिसमें मारा टाउन जल्दी से वे जाता ए तो आपको कल समझा चुका हूँ जिन्होंने कल का वीडियो नहीं देखा है पहले कल का वीडियो देखेंगे तो यह बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा यह फॉर्मॉला हमारे सामने लिखा हुआ है अब हम कोश्चन करना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डेट वाला कॉलम मैं तो इसको इंट्रेस्ट पे करना पड़ेगा इंट्रेस्ट कप पे करना पड़ेगा 31st मार्स तक कप पे करना पड़ेगा तो बताओ फॉर्स्ट में को अगर ड्रॉइंग किया है तो फॉर्स्ट में से लेकर 31st मार्स तक कितने मंस होगे उतने मंस का इसको क्या करना पड़े तो 1st April 1st मैं एक महीने का नहीं लगेगा तो बताओ 12 मैं आगरे में नहीं लगेगा तो कितने मन्स हो गए 11 तो यह हो गया 11 मन्स का नएक तक रहाता है फॉर्स अगस से केकलक्रेड करो फॉर्स ऑगस से केकलकूरेड करोगे 31 मास थका अब चाहो तो सीधा जगğिलो कि क Harald में लोगो कि उप्रैयल पेना शोड़ने अपर्या चोड़ना है जूझ चोड़ना है जुलायच चोड़ना है और अगस्त नहीं छोड़ना है क्योंकि first अगस्त है तो कितने मग छोड़ने 4some ey sign को 12 में से लिएकेगा अभी900 व क्या तर्टी सेप्टेमबर ध्यान रखा करो अगर तर्टी सेप्टेमबर गिवन है इसका मतलब है कि सेप्टेमबर तो चला गया अब बचा गया औक्टूबर और आप लोगों को अच्छी तरह पता होगा औक्टूबर से मार्च होते हैं सिक्स्स मथोते हैं फिर लेट की बात करते जैन को ड्राइंग किये यह यानि जैनुर्वरी तो चला गया बचा गया फेवर्रिय और मार्च कितने मंद से रह गए तो कितना निखो गया यह जीर तो क्या निखोगे और उससे में क्या मुटिसिस्ट निकल जाएगा पर मुझे क्या टोटल of प्रोड़क्ट चाहिए इन को मैं आड़ोगा टोर्टल प्रोडक्ट फिर मैं इसको फॉर्मिलें पूट कर दूँगा आंसर हमारा क्लियर हो जाएगा चलिए स्टार्ट करते हैं मल्टिप्लाइगा लो लें तूजा 22000 85000 फॉर्टी दॉजंट शिक्स टूजा ट्वैल शिक्स टूजा ट्वैल और यह जीरो हो जाएगा मल्टिप्लाइग करते हैं इन सभी का टोटल कर लेना टोटल लाएगा इसका कितना 86000 लुपीस यह क्या निकाल लिए यह निकाल लिया टोटल आफ प्रोड़क्ट अब क्या करो होगे आपने जैसे देखा यह मैथर थोड़ा आपको इजी लगेगा जब आप दूसरा मैथर पढ़ोगे तो कर लेते हैं पहले इसको तो यहां क्या करोगे टोटल अप्रोड़क्ट लिदोगे अमाउंट कितना है 86000 क्या है यह टोटल आफ प्रोड़क्ट मल्टिप्लाइ क्यों क्यों कि मैं मुल्टिप्लाइ मंच से अल्रेडी कर चुका हूं तो नहीं लिखना है लिखना है अब इसको स्वाल कर लिना तो इसका अंसर आजाएगा 1075 इसमें मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा कैल्कुलेशन आप लोग वही करना है एंट ठीक है अब बात करते है हमारा जो आंसर आया वह 1075 है अब अगर इस सी कोश्चन में हम लोग सिंपल मैथर लगाएंगे तो आंसर भी वही आएगा सेम 1075 लेकिन अब आप जब इसको स्वाल करोगे तो आपको पता लगेगा कि ज्यादा बैटर टेकनिक यह है उसके कंपरेजन में तो चलिए इस सबसे पहले क्या करोगे अमांट ऑफ ड्रॉइंग लिखोगे पहला अमांट ऑफ ड्रॉइंग कितना है तो लिख लेता हूं में 2000 इंटू रेट अपॉं अंडेट के हमारे पास 15 परसेंट इंटू 15 अपॉं 100 इंटू मन्थ अपॉं 12 अब मन्थ करने की ज़रत नहीं अभी के यह हमने चल्कुलिट किये थे तो मंत कितने है एलेवन मन्त तो इंटू 11 अपॉं 12 उसके बाद अभी इसको स्कॉल कर लेंगे उसके बाद बात करते हैं सेकिंड राइंग किना के 5000 तो लिखोगे 5000 इंटू रेट अपॉं 100 यहेट कितना है 15 परसेंट इंटू मन्थ अपॉ तूज़न रूपीज इंटू रेट आपको पता है 15% इंटू मन्त अपॉन 12 मंध कितने हैं 6 6 अपॉन 12 फिर बात करते हैं अगले कि अग्ला मौन कितना है हमारे पास 6000 रुपीज इंटु 15 पर्जेंट इंटु मन्थ अपॉन 12 यह तू अपॉन 12 उसके लाज लिख लेते हैं फिर नेक्स कितना था हमारे पास 2000 रुपीज का तो 2000 रेट अपॉन 100 इंटु मन्थ अपॉन 12 जीरो पॉन 12 अब इन सभी को सॉल करोगे अगर और भी अमॉंट ऑफ ड्रॉइंग गिवन हो तो ऐसी कैलकुलेशन आपको बहुत सारी बार करनी पड़ेगी और आपका कैलकुलेशन में हाथ वैसे भी क्या है थोड़ा टाइट ही रहता है तो आपको इध्यान रखना है कि यह करोगे तो बहुत टाइम आपका कंस्यूम हो जाएगा तो बोड में होता गया है पेपर हमारा पूरा सॉल नहीं हो पता कुछ कोशन रह जाते हैं तो आपको मैंने समझाय था कि प्रोड़क्ट मेंदर कभ यूसफुल है जब हमारे पास ड्रॉइंग के अमाउंट या पर ट 150 और यह अल्रेडी क्यों जाएगा जीरो हो जाएगा तो आंसर क्या आने वाला है इसका टोटल करोगे तो आंसर वही आएगा 1075 तो जैसा कि आपने देखा कि चाहे मैंतर प्रोड़क्ट लगाओ या सिंपल मैंतर लगाओ आंसर तो सेम ही आने वाला है लेकिन आपको टाइ सिंपल मैठड भी आपको मैं बताने वाला हूँ जो कि आपको थोड़ा लगता है लेकिन तेपीकल नहीं है कल अब लोग पढ़ेंगे तो आपको बड़ा इंट्रेस्टिंग लगे गेगा और पढ़ने में बड़ा मज़ा भी आने वाला है तो चली मोग मिलते हैं अपनी अ अगर आप सारे वीडियो को होरिजंटल करके देखोगे तो पिक्चर क्वालिटी और वीडियो आपको अच्छी तरह नजर आएगा तो छोटी ची रिवेस्ट है हमेशा वीडियो को होरिजंटल करके ही देखना है तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली क्लास